दोस्तों, आज हम जिस फ्रीडम फाइटर की कहानी आपके लिए लेकर आए हैं, उनका नाम है राजेंद्र नाथ लाहिड़ी। काकोरी ट्रेन एक्शन में राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र नाथ लाहिड़ी और रोशन सिंह को फांसी की सज़ा सुनाई गई थी। काकोरी कांड के लिए इन्हें ही जिम्मेदार ठहराया गया था और इन चारों को ही फांसी की सज़ा सुनाई गई थी। राजेंद्र नाथ लाहिड़ी को 17 दिसंबर 1927 को फांसी की सज़ा दी गई। जिस दिन उन्हें फांसी की सज़ा होनी थी, उस दिन उन्होंने सुबह उठकर सबसे पहले व्यायाम किया। वह हर सुबह 500 दंड और 500 बैठकें लगाते थे। उस दिन व्यायाम के बाद नहा धोकर ईश्वर से प्रार्थना की और जेलर के साथ खुशी खुशी चल दिए। अंग्रेज जज ने पूछा कि तुमने आज पहले व्यायाम और प्रार्थना क्यों की, जबकि प्रार्थना तो तुम्हें फांसी पर चढ़ाने के समय होनी थी। तब लाहिड़ी ने कहा, व्यायाम करना मेरा रोज का नियम है, जो जीवन के आखिरी दिन नियम को क्यों तोड़ूं। फिर व्यायाम करने का दूसरा एक कारण भी है, मैं पुनर्जन्म में विश्वास रखता हूँ। जीवन के आखिरी दिन व्यायाम इसलिए किया है कि मैं तगड़ा ही जन्मूं, ताकि फिर से ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध लड़ाई लड़ सकूँ। इसके बाद उन्होंने भारत माता की जय, वंदे मातरम का जयघोष किया और फांसी के तख्ते पर झूल गए। दोस्तों, हमारे शहीदों ने इस देश को आज़ाद कराने के लिए बहुत बलिदान दिए हैं, तब जाकर हमारा ये देश आज़ाद हुआ है। ऐसे ही शहीदों की कहानी हम अपने चैनल के माध्यम से आपके पास पहुंचाते रहेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you, thank you very much.